Worksheet number 92 class six, seventh और एट्थ स्टूडेंट के लिए। जैसे कि आप सब लोगों की छुट्टियां खत्म हो चुकी हैं तो आपकी वर्कशीट अब रेगुलर आने वाली है और मेरे मेरे चैनल पे आपको रेगुलर उसके अपडेट्स मिलेंगे हर एक वर्कशीट के, ठीक है। आपको पता ही है मेरे चैनल पे वर्कशीट कराने का तरीका अलग है, ठीक है। तो आप लोग जैसे पहले वर्कशीट करते आ रहे थे और आपके लिए गिव अवे जो दिया जा रहा था बच्चों के लिए, ठीक है, इससे पहले मैंने स्टूडेंट सेलेक्ट किए थे तो उनके एड्रेस पे वो कोरियर कर दिया गया है, पहुँच जाएगा कुछ टाइम तक। तो नेक्स्ट जो गिव अवे के लिए मैं बताना चाहूँगा स्टूडेंट को कि जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं नेक्स्ट वर्कशीट में, तो इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं आपको बताऊंगा वो जो गिफ्ट है हमारी तरफ, हमारे चैनल की तरफ से जो स्टूडेंट को भेजा जा रहा है वो आपको कैसे मिल सकता है, ठीक है। तो आपकी क्या होगी, दस मिनट में वर्कशीट भी कंप्लीट हो जाएगी, आपको गिव अवे के बारे में पता चल जाएगा और आपका होमवर्क भी सारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हो आपकी सिक्सटीन, ठीक है, सोलह जनवरी की वर्कशीट है, ठीक है, सोलह जनवरी की, ठीक है, सोलह जनवरी, और आपकी वर्कशीट का नंबर कितना है, 92। और एक बात और, सभी बच्चे का ये क्वेश्चन रहता है कि ये कौन सी नोटबुक में करना है, तो मैं लिख देता हूँ ये आपको हिंदी की नोटबुक में करनी है, ठीक है। जो आपकी हिंदी की नोटबुक है जिसमें आप हिंदी की सारी वर्कशीट करते आ रहे हो, आपको उसमें ये वर्कशीट अपनी करनी है हिंदी की नोटबुक में, ठीक है, Class 6, 7 और एट्थ स्टूडेंट को। तो सभी बच्चे हैंड टू हैंड लिखते जाएंगे। अपनी हिंदी की नोटबुक आप लोग निकाल लीजिए जिससे कि आप हैंड टू हैंड वर्कशीट को कंप्लीट कर सको और अपना होमवर्क जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा, फिर आप अपना एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, सभी बच्चे नोटबुक निकाल लेंगे अपनी, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर एक सभी को नोटबुक करना है। जिसके पास वर्कशीट है वो वर्कशीट में एज इट इज़ लिख सकता है जैसे जैसे मैं लिख रहा हूँ, लेकिन जो नोटबुक में लिख लिख रहे हैं मैं उसे लिखने का तरीका भी बताता हूँ कि आप लोगों को लिखना कैसे है, ठीक है। सबसे पहले आप लिखोगे प्रश्न नंबर वन, सबसे पहले ऊपर डाल लोगे आप वर्कशीट नंबर 92, अपनी डेट डाल लेना और क्लास डाल लेना, ठीक है। फिर आपको लिखना लिखना है नीचे दिए गए चित्रों में दर्शाए गए कार्यों को ध्यानपूर्वक देखकर हाँ या नहीं लिखकर बताइए कि हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं, ठीक है। तो आपको ये लिखना है और फिर किसी को डायग्राम नहीं बनाने, सीधा जैसे मैं लिखूंगा आपको ऐसे करके लिखना है। सभी बच्चे डालेंगे वन, ठीक है, वन ऐसे अपनी नोटबुक में लिखेंगे। देखो इसमें क्या क्या दिखाया जा रहा है, इसमें दिया गया कि पॉलीथीन है, ठीक है, पॉलीथीन के अंदर क्या सब्जी ली जा रही है, तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि पॉलीथीन से क्या होता है बहुत ज़्यादा वो हार्मफुल होती है, एक तो इन्वायरमेंट के लिए, ठीक है, और इसे जो जानवर होते हैं वो भी खा लेते हैं तो उनकी भी डेथ हो जाती है, तो उनके लिए भी बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं, ठीक है। प्लास्टिक का यूज हमें कम से करना ही नहीं चाहिए, मतलब बेकार के काम के लिए, ठीक है। इसकी जगह हम बैग्स भी यूज कर सकते हैं जो कपड़े के बने होते हैं, घरों में होते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसमें क्या पूछा था, लिखना चाहिए हाँ या नहीं, ठीक है, हाँ लिखना है या फिर नहीं, इसमें आ जाएगा नहीं।
ठीक है, तो फर्स्ट में आप लिखोगे नहीं, सिर्फ आपको इतना लिखना और कुछ नहीं लिखना। फर्स्ट में आप लोग लिख दोगे नहीं, ठीक है। फिर आ जाता है आपका सेकंड, ठीक है। तो आप सेकंड में देखोगे, आपको सेकंड में क्या, सेकंड में भी सेम वही चीज़ दिखाई होगी कि पिन्नी के अंदर क्या रखा हुआ है, चिप्स रखा हुआ, बॉटल रखी हुई है, तो ये भी हमें क्या करना चाहिए, नहीं, ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। सेकंड में आप लिखोगे नहीं, ठीक है। ये फर्स्ट में भी आपका नहीं आएगा, सेकंड में भी आपका नहीं आएगा। लास्ट में आप देख रहे हो नदी के अंदर क्या फेंका जा रहा है, कूड़े को फेंका जा रहा है, मतलब जो भी बेकार सामान है वो लोग क्या कर रहे हैं, नदी के अंदर फेंक के आ रहे हैं, तो वो भी हमें क्या नहीं नहीं आएगा इसमें भी, ठीक है। तो आपको यहाँ तीन करके आप लिखोगे नहीं, ठीक है। फिर आपका आ जाता है, ठीक है, ये देखो ऐसे स्लैश करके, वैसे दो डायग्राम है, एक ये है आपका, एक ये है, ठीक है। इसके लिए नहीं आएगा फर्स्ट में, सेकंड में भी नहीं आएगा, थर्ड में भी आप नहीं लिखोगे, फोर्थ के में आ जाते हैं। देखो फोर्थ में क्या कर रहे हैं, ये सफाई कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, झाड़ू लगा रहे हैं और सारे सामान को हटा रहे हैं क्या, नदी के किनारे से। तो इसमें भी आपको क्या आ जाएगा, इसमें आपका हाँ आ जाएगा, ठीक है, हमें ऐसा सफाई रखनी चाहिए, ठीक है। इसमें आप लोग हाँ लिखोगे चार नंबर डाल के, ठीक है। फिर आ जाते हैं इस वाले में, इसमें आपको क्या दिखाया गया है, इसमें देखो क्या दिख रहा है आपको, इसमें भी आपका क्या आएगा, नहीं आएगा, ठीक है। ये कूड़ा ऐसे करके फेंक रहे हैं इसमें, ठीक है, कूड़ा किस में फेंक रहे हैं, ये नदी के अंदर फेंक रहे हैं, तो इसमें भी आपका पाइप डाल के नहीं आएगा, ठीक है। अब देखो इसमें आपका हाँ आएगा, क्योंकि इसमें क्या क्या दिखा रखा है, इसमें बैग दिखा रखे हैं और किसके हैं, कपड़े के बैग हैं, तो ये हार्मफुल तो होते नहीं, ठीक है। तो ये आराम से रिसाइकल भी हो सकते हैं, जो मतलब डिग्रेड भी हो जाते हैं, और जब पॉलीथीन है वो हमारी बायोडिग्रेडेबल नहीं होती, इसलिए उसमें उसे हमें यूज नहीं करना चाहिए, इसलिए कपड़े के बैग दिखाएंगे, इसमें आपका हाँ आ जाएगा, ठीक है। तो मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, फर्स्ट में आपका नहीं लिखोगे आप लोग, सेकंड में भी नहीं लिखोगे, थर्ड में भी नहीं लिखोगे, फोर्थ में आपको हाँ लिखोगे, फिफ्थ में नहीं लिखोगे और सिक्स में आप हाँ लिखोगे, हाँ लिखोगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एक सभी बच्चे का कंप्लीट होता है, सभी बच्चे नोटबुक में इसे करेंगे। फिर मैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ चल रहा हूँ, ठीक है। मैं इसे रफ कर देता हूँ क्वेश्चन नंबर एक को। तो वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको गिव अवे के बारे में भी बताने ही वाला हूँ, ठीक है।
तो इसमें देख रहे होगा प्रश्न नंबर टू, ठीक है। इसमें दिए गए नीचे दिए गए संकेतों के आधार पर उनके सामने सही उत्तर लिखिए, ठीक है। आपको क्या करना है, सही क्या लिखना है, उत्तर लिखना है, ठीक है। तो इसमें देखो दिया गया है जल में, दिल्ली में जल का प्रमुख प्राकृतिक स्रोत क्या है, ठीक है। अब देखो जल हमें किसकी वजह से मिलता है, मेन आप देखो इसमें एक तो लिखोगे, ठीक है, नदी। आपको पता है सबसे ज़्यादा हमें दिल्ली के अंदर जो प्रमुख स्रोत क्या है जहाँ से हमें जल मिलता है, ठीक है। तो सभी बच्चे एक काम करेंगे, अपने ब्लैक, सभी बच्चे ब्लैक पेन से पहले प्रश्न नंबर टू नोट डाउन करेंगे। नीचे दिए गए संकेतों के आधार पर उनके सामने सही उत्तर लिखिए, ठीक है। ये आपने ब्लैक पेन से लिख लिया, एक तरफ आप डालिए संकेत, ठीक है, फिर आप लाइन खींचिए ऐसे बीच में सभी बच्चे, ठीक है, फिर एक तरफ आप लिखोगे उत्तर, ठीक है। तो सबसे पहले ये आप नोट डाउन करोगे, ठीक है, दिल्ली में जल का प्रमुख प्राकृतिक स्रोत, ठीक है, फिर आप ऐसे एरो लगा के लिखोगे नदी, ठीक है, फिर कोमा लगा के लिखोगे यमुना नदी, ठीक है। देखो नदियों से भी आता है, ठीक है, यहाँ पे आप नदियाँ लिख सकते हो, ठीक है। ये आपका आ जाएगा नदियाँ और आपका आ जाएगा यमुना नदी, ठीक है। फिर इसमें आ जाते हैं हम, इससे हमारी लापरवाही के कारण प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। क्या आपको पता ही है कि देखो अगर क्या लापरवाही ऊपर दिखाई गई थी कि जलों के अंदर क्या फेंक रहे थे सब, कूड़ा कचरा है, तो उससे क्या होता है हमारे जल प्रदूषण होता है। तो आप लोग लिखोगे जल प्रदूषण, ठीक है, आपको क्या हो गया, ये जल प्रदूषण हो गया, ठीक है। फिर इसमें दिया गया इसमें रहने वाले जीव कौन कौन से हैं, देखो क्या क्या जीव रहते हैं मैं आपको बता देता हूँ। आपको कितने, तीन लिख लेते हैं हम लोग। सबसे पहले आप जल में रहने वाले कौन कौन से जीव हो सकते हैं, एक आपका मछली हो सकती है, ठीक है, मछली हो गई, फिर मगरमच्छ, अब देखो हमें क्या करना है, इसमें तीन लिखने हैं, ठीक है। तो आपका मछली, मगरमच्छ और एक आपको सोच के मुझे बताना है कि तीसरा ऐसा कौन सा जीव है जो जल के अंदर रहता है, ठीक है, और जो इसका करेक्ट आंसर दे देगा।
जो इसका करेक्ट आंसर देगा उसे मेरी तरफ से गिफ्ट दिया जाएगा हमारे चैनल की तरफ से, ठीक है। तो उस गिफ्ट के लिए जो भी जिस भी बच्चे का, उसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। इस वीडियो के, ठीक है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, एक लिंक दिया गया है जिसमें वो Instagram का लिंक है, ठीक है, Instagram का लिंक है, ठीक है। या आप Instagram पे सर्च कर सकते हो versatile स्लैश मेडिकल, ठीक है, आप ये सर्च कर सकते हो Instagram पे, ठीक है। उस पर जाके आपको इसका करेक्ट आंसर देना है, ठीक है, मैसेज करना है और उसमें से पांच स्टूडेंट सेलेक्ट किए जाएंगे, पांच स्टूडेंट्स, ठीक है। तो उनके लिस्ट मैं दूंगा और उन स्टूडेंट को गिफ्ट मिलेगा हमारे चैनल की तरफ से, ठीक है, N95 mask, ठीक है। जैसे कि इससे पहले वो दिया गया था बच्चों को जो उसमें सेलेक्ट हुए थे पांच स्टूडेंट, ठीक है, जिसमें से चार ने मुझे एड्रेस सेंड किया था, एक ने अभी एड्रेस नहीं सेंड किया, ठीक है। तो चार के घर पे मैंने आज ही कोरियर वो करवा दिया है, उनके घर पे वो पहुंच जाएगा, उनसे एड्रेस लिख दे जो स्टूडेंट सेलेक्ट हुए थे। ऐसे ही अब इसके लिए क्या करना है, आपको उसका करेक्ट आंसर बताना है, ठीक है, उसका आंसर आपको कमेंट भी करना है, ठीक है, और मुझे Instagram पे मैसेज भी करना है और अपने इस वीडियो को 10 फ्रेंड को शेयर करना है, बस 10 फ्रेंड, ज़्यादा नहीं, ओनली 10 फ्रेंड्स को आपको इस वीडियो को शेयर करना है, ठीक है, ठीक है। तो समझ गए, उसका आपको आंसर देना है कि मैं एक बार और आपको समझा देता हूँ। देखो, इसमें रहने वाले जीव मछली, मगरमच्छ, ठीक है। तीसरे का आप नाम बताना है, हम तीन नाम लिखेंगे इसमें, ठीक है। दो भी आपको मार्क्स मिल जाएंगे, पर एक का और आपको सोच के मार्क्स बताना बताना है नाम, ठीक है। जो भी बच्चा उसका सही आंसर देगा उसको N95 mask दिया जाएगा, उसका नाम सेलेक्ट होएगा, ठीक है, Instagram पे ही डलेगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक सही आंसर देना है और आपको अपने 10 फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर करना है, ठीक है। और मुझे Instagram पे मैसेज कर देना करेक्ट आंसर और ये लिख देना एंट्री डन कि आप लोगों ने शेयर कर दिया है अपने फ्रेंड के साथ, ठीक है। अब आ जाते हैं इस पर, इसमें देखा जलीय जीवों और पर्यावरण के लिए जल की प्रदूषित स्थिति है, ठीक है। इसमें आपका आ जाएगा हानिकारक, हानिकारक, ठीक है। देखो, जलीय जीवों और पर्यावरण के लिए जल की प्रदूषित स्थिति है हानिकारक, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट होता है प्रश्न नंबर टू, ठीक है। प्रश्न नंबर थ्री की तरफ चलते हैं आप लोग। देखो, इसमें दिया गया है दिल्ली प्रदेश की मुख्य नदी का नाम लिखिए और अपने परिवार जनों के साथ इस बारे में चर्चा कीजिए कि हमें इसमें बढ़ते हुए प्रदूषण की रोकथाम के लिए क्या-क्या कर सकते हैं और उन उपायों को लिखिए, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखोगे कि दिल्ली प्रदेश की जो प्रमुख नदी है, ठीक है, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे, देखो यहाँ पे लिखेंगे हम दिल्ली सबसे पहले बच्चे क्वेश्चन उतार लेना सभी बच्चे वीडियो पॉज करके। दिल्ली प्रदेश की प्रमुख नदी आपका आएगा यमुना नदी, ठीक है, यमुना नदी है, यमुना नदी है, ठीक है। ये आपका किसका आंसर हो गया, दिल्ली प्रदेश की प्रमुख नदी का नाम लिखिए, इतना आपका ये आंसर हो गया। फिर इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। अब हमें क्या लिखना है कि रोकथाम के लिए हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो हम लिखेंगे रोकथाम के लिए, देखो यहाँ पे लिखेंगे जल प्रदूषण को रोकने के लिए उपाय, ठीक है, जिसमें आप ऐसे देखो, अब क्या करोगे आप लोग, यहाँ तक कर दिया, ठीक है, ऐसे कर दीजिए। अब यहाँ से आप लिखोगे एक नंबर, ठीक है, हम कितने लिखेंगे, एक दो तीन, ठीक है, एक दो तीन, ठीक है, एक एक और लिख देते हैं चार, ठीक है। चार उपाय मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप लिखोगे दिल्ली प्रदेश की प्रमुख नदी यमुना नदी है, जल प्रदूषण को रोकने के लिए उपाय, यहाँ पे ऐसे लगा दोगे, नीचे हम नेक्स्ट लाइन से। सबसे पहले आप लिखोगे औद्योगिक कचरे को नदियों में नहीं डालना चाहिए, ठीक है, औद्योगिक कचरे को नदियों में नहीं डालना चाहिए, में नहीं डालना चाहिए, डालना चाहिए, ठीक है। पूजा सामग्री को नदियों में प्रभावित नहीं करना चाहिए। जैसे कि पूजा करने के बाद सामग्री होती है तो लोग क्या कहते हैं कि यमुना नदी में डाल दो, ठीक है, ऐसा हम लोगों को नहीं करना चाहिए। सामग्री को नदियों में नहीं डालना चाहिए। आपका थर्ड आ जाता है, नदियों के किनारे किनारे पेड़ लगाना चाहिए।
किनारे पेड़ लगाना चाहिए, पेड़ लगाना चाहिए। ये आपका फोर्थ आ जाता है। इसमें देखिए नगरों की गंदगी को तथा सीवेज, नदियों की गंदगी तथा सीवेज को सीधे ही नदियों में नहीं डालना चाहिए, नदियों में नहीं डालना चाहिए, डालना चाहिए। ठीक है, जैसे कि आप लोग देखो, हम लोगों ने चार लिखे। सबसे पहले मैंने लिखा दिल्ली प्रदेश की प्रमुख नदी यमुना नदी है, जल प्रदूषण को रोकने के लिए उपाय। ठीक है, उपाय इसके पहला क्या लिखा, औद्योगिक कचरे को नदियों में नहीं डालना चाहिए। ठीक है, जो कचरे होते हैं उन्हें हमें नदियों में नहीं डालना चाहिए, उन्हें हमें कूड़ेदान में डालना चाहिए। पूजा की सामग्री को नदी में नहीं डालना चाहिए, जैसे कि पूजा के कुछ सामान होते हैं तो सब कहते हैं फ़ोटो वगैरह नदी में डालने चाहिए, नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, उससे नदियों में गंदगी फैलती है। थर्ड में आता है नदियों के किनारे पेड़ नहीं लगाना चाहिए, नहीं पेड़ लगाना चाहिए। ठीक है, इसमें आपका अगर लगाना चाहिए, क्योंकि नदियों के किनारे जब आप लोग पेड़ पेड़ लगाओगे तो उनसे क्या होगा, ऑक्सीजन अच्छा मिलेगा। ठीक है, और आपका फोर्थ आ जाता है नदियों की गंदगी तथा सीवेज। देखो क्या होता है कि यहाँ पे आपका आ जाएगा नगरों, ठीक है, नगरों की, ठीक है, नगरों की मतलब आपके जो आस पड़ोस की जो भी गंदगी है, आपके घर की गंदगी है, उसे आप लोगों को सीधा नदी के अंदर नहीं भेजना चाहिए। ठीक है, नगरों की गंदगी तथा सीवेज को सीधे नहीं नदियों में नहीं डालना चाहिए। ठीक है, तो ये आपके चार पॉइंट हो गए। तो आपके इसमें तीन ही क्वेश्चन थे, कंप्लीट हो चुके हैं। ठीक है स्टूडेंट, एक बार मैं फिर आपको बता देता हूँ उसके बारे में, गिव अवे के बारे में कि आप लोगों को करना क्या है। देखो गिव अवे के लिए पांच स्टूडेंट सेलेक्ट किए जाएंगे, ठीक है, जिन्हें गिफ्ट दिया जाएगा हमारी चैनल की तरफ से N95 में। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको Instagram पे versatile मेडिकल के नाम से आपको आईडी मिलेगी, ठीक है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, आप लोग वहीं से क्लिक करके नीचे कमेंट में भी पिन किया हुआ है, ठीक है।
ठीक है, उस पर आपको जाकर इसका करेक्ट आंसर लिखना है जो इसमें मैंने बताया कि इसमें रहने वाले जीव कौन कौन से, मछली, मगरमच्छ, और एक का आपको नाम बताना सोच के, ठीक है, वो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो जो भी नदी में रहने वाले जीव हैं, ठीक है, तो उसका आपको नाम बताना कोई भी, ठीक है। और आपको क्या करना है, अपने दस फ्रेंड को ये वीडियो शेयर करनी है, ठीक है। दस फ्रेंड को आपको ये वीडियो भेजनी है। एक साथ आप पाँच को भेज दोगे व्हाट्सएप पे, एक साथ आप पाँच को भेज दोगे, टोटल आप दस को भेजोगे बस, ठीक है। फिर आपको करेक्ट आंसर मुझे कमेंट करना, उसमें से पाँच स्टूडेंट सेलेक्ट किए जाएंगे, उनके घर पे एक कोरियर किया जाएगा। इससे पहले भी मैंने स्टूडेंट के घर पे कोरियर किया गया था, ठीक है, जिसमें से चार स्टूडेंट ने मुझे एड्रेस दिया था जो सेलेक्ट हुए थे, एक का रह गया था, उनने मुझे एड्रेस नहीं सेंड किया था, ठीक है। तो फाइनली ये वर्कशीट पूरी कंप्लीट होती है और आपकी अदर वर्कशीट भी आप रेगुलर अपडेट की जाएंगी हमारे चैनल पे, तो आप लोग चैनल पे बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें, एक नीचे कमेंट ज़रूर करें जो भी आपको अच्छा कमेंट लगता है वैल्यूएबल, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि जो भी वीडियो डालें, और बेल आइकन में जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि जो भी वीडियो डालें आप लोगों को सबसे पहले वो पता लग जाए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद, जय भारत।